नमस्कार दोस्तों, VK Knowledge Electrical में आप सभी का स्वागत है। वैकेंसी न्यूज़ अपडेट लेकर एक बार फिर उपस्थित हूं दोस्तों। काफ़ी अच्छी वैकेंसी है, आपको इसमें अप्लाई करना चाहिए। पूरी डिटेल से बात करेंगे, क्या-क्या क्राइटेरिया रखा गया है, कितनी सीटें हैं, सिलेक्शन की प्रोसेस क्या होगी, अप्लाई करने के लिए आपको क्या करना है और फीस पे कितनी करनी है, इन्हीं सब पर आपके साथ चर्चा की जाएगी। कंप्लीट इस वीडियो को आप लास्ट तक ज़रूर देखना। एक एक पॉइंट आपके क्लियर करने वाला हूँ। चैनल से पहली बार जुड़े हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। हम इसी तरह के न्यूज़ नोटिफिकेशन और अपडेट आपको इस चैनल पर प्रोवाइड करवाते हैं। ये वीडियो अपने दोस्तों को फॉरवर्ड कर दीजिए ताकि जो भी एलिजिबल कैंडिडेट्स है वो इसमें अप्लाई कर सकें। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, हमारा एंड्रॉयड एप्लीकेशन डाउनलोड कीजिए। ऐप में हम हर Monday free practice test provide करवाते हैं, उनका लिंक आपको मिल जाएगा, आप वहां से अटेम्प्ट उसे कर सकते हैं। फ्री टेस्ट क्विज के नाम से है तो वहां पर टेस्ट स्टोर है, पहले से सेव है, आप अटेम्प्ट उसे कर सकते हैं। आइए आज के हम इस वैकेंसी की बात कर लेते हैं। चलिए सबसे पहले बात करेंगे दोस्तों, डिपार्टमेंट का नाम क्या है। विभाग का नाम है steel authority of India limited, SAIL बोलते हैं। ये हर साल वैकेंसी देते हैं, अलग-अलग प्लांट्स के लिए अलग-अलग निकालते हैं, इनकी ये कमी है। अगर ये साल में एक बार वैकेंसी और पूरे प्लांट्स के लिए एक साथ निकाल देना, जैसे अपने विद्युत उत्पादन निगम करता है राजस्थान में या, अ, यूपी में करता है, तो उससे अपन को एक फ़ायदा मिल सकता है। ये हर प्लांट के लिए क्या करते हैं, चालीस चालीस पचास पचास सीटों पर वैकेंसी करते हैं, और अगर सभी प्लांट के लिए एक साथ करें तो चार सौ पाँच सौ सीट एक साथ आ सकती है। इसमें क्या फ़ायदा मिल जाता है। थोड़े दिन पहले हमने देखा था राउरकेला प्लांट के लिए थी, फिर दुर्गापुर प्लांट के लिए आई, अब ये जो आई है ये भिलाई प्लांट के लिए है। ठीक है, तो सेल की वैकेंसी है, लेकिन आप टच में रहे, हर वैकेंसी में आपको अप्लाई ज़रूर करना चाहिए। हालांकि फ़ीस थोड़ी सी अलग-अलग लगती है हर वैकेंसी में, लेकिन चांसेज बढ़ जाते हैं यहाँ सिलेक्शन के। डिपार्टमेंट का नाम है सेल। जो पद का नाम है दोस्तों, पद का नाम है अटेंडेड cum technician, ACT बोलते हैं शॉर्ट में इसको, यानी आईटीआई वालों को है टेक्नीशियन नाम दिया गया है, अटेंडेड टेक्नीशियन है। ठीक है, ऑपरेटर नहीं है, ध्यान रखना, ऑपरेटर डिप्लोमा वाले होते हैं। ग्रेड जो आपको रखा गया है दोस्तों वो है एस वन ग्रेड। ठीक है, इसको हम आगे कैलकुलेशन के काम में लेंगे तो समझ में आ जाएगा एस वन का मतलब क्या है। और सीटें बता दूं मैं आपको, यानी पोस्ट कितनी है, मेन तो हमारे लिए यही होता है। इलेक्ट्रिशियन वालों के लिए यहाँ पर टोटल पंद्रह सीट है, उसमें से अनरिजर्व के लिए ग्यारह सीटें हैं ईडब्ल्यूएस के लिए एक सीट है, बाकी एसटी और ओबीसी के लिए कोई रिजर्व सीट नहीं है यहाँ पर, और एससी के लिए तीन है जिसमें से दो बैकलॉग है और एक इस साल वालों में से है। यानी कुल मिलाकर अनरिजर्व सबके लिए ओपन है और आपको अनरिजर्व फाइट करना है। आप कैटेगरी को छोड़ दीजिए, पंद्रह में से ग्यारह सीटें ओपन है, आपको ग्यारह सीटों के लिए कंपटीशन लड़ना होगा, दिखाना होगा कि आप में कितना पोटेंशियल है, इसलिए मेहनत आपको करनी है। और अभी तो फ़िलहाल आपकी मेहनत अच्छी चल रही है, उसी मेहनत को आपको यूटिलाइज़ करना है। आइए क्वालिफिकेशन की बात कर लेते हैं। योग्यता में केवल आईटीआई मांगा गया है यहाँ पर, एनसीवीटी से हो या एससीवीटी से हो दोनों चलेंगे, ठीक है। अटेंडेड cum technician, ठीक है, ओके सॉरी एनसीवीटी से ही होना चाहिए भाई, एससीवीटी अप्लाई नहीं कर पाएगा, ठीक है। केवल एनसीवीटी से आपका आईटीआई हो, चाहे इलेक्ट्रीशियन से हो, फीटर से हो, इंस्ट्रूमेंट मैकेनिक, इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक, कोई भी हो। अच्छा, बाकी और ट्रेड की भी बताऊं आपको मैं। देखो यहाँ पर फिटर वालों के लिए अट्ठाईस सीटें हैं टोटल। इंस्ट्रूमेंट मैकेनिक वालों के लिए यहाँ पर तीन सीटें हैं, इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक वालों के लिए भी तीन सीटें हैं, और हैवी व्हीकल ड्राइवर जो माइंस वाले होते हैं उनके लिए पाँच सीटें हैं। यानी इलेक्ट्रीशियन वालों के लिए पंद्रह सीटें हैं। और वैसे हमारा फोकस इलेक्ट्रीशियन वालों पर रहता है क्योंकि मेरे साथ ज़्यादातर बच्चे इलेक्ट्रीशियन वाले कनेक्टेड हैं। आइए एज लिमिट की बात कर लेते हैं। एज लिमिट दोस्तों 18 से लेकर 28 वर्ष की रखी गई है, और मैं हमेशा आपको बताता आया हूं कि ये एज अनरिजर्व कैटेगरी के लिए होती है। तो रिजर्व कैटेगरी जितनी भी है उनको एज पर रिजर्वेशन छूट मिलेगा, जैसे एस सी एस टी को पाँच वर्ष का और ओ बी सी को तीन वर्ष की इसमें छूट है, ठीक है। एस सी एस टी को पाँच वर्ष की और ओ बी सी को तीन वर्ष की इसमें छूट है, जो एज पर रिजर्वेशन मिलती आई है आज तक, आप हर वैकेंसी में देखते ही आए हो, तो ज़्यादा इसमें ज़रूरत है नहीं। कुछ फिजिकल क्राइटेरिया भी रखा गया है, उसकी भी अगर मैं बात करूं फिजिकल स्टैंडर्ड की, तो मेल कैंडिडेट के लिए 155 सेंटीमीटर आपकी हाइट और 45 किलो वज़न होना चाहिए, जबकि फीमेल के लिए एक सेंटीमीटर हाइट, 35 किलोग्राम का वज़न। नॉर्मल क्राइटेरिया है। कलर विज़न भी चलेगा, और आई सिक्स बाई नाइन अगर है, यानी चश्मा लगा हुआ है कम से कम डेढ़ दो नंबर का, तो भी चलेगा, तो ज़्यादा टफ क्राइटेरिया है नहीं। पे स्केल की अगर मैं बात करूं, अच्छा स्केल है, बहुत ही बढ़िया स्केल कहूँगा मैं इसे। पच्चीस हज़ार सत्तर रुपये से लेकर के पैंतीस हज़ार सत्तर रुपये का स्केल आपका चलेगा। तीन percent AGI annual grade increment, यानी हर साल तीन परसेंट आपको जो है वो इसमें इंक्रीमेंट मिलता जाएगा। अभी ये इनिशियल आपका बेसिक होगा, ऑल अदर अलाउंसेज सब इसमें इंक्लूड होंगे, यानी T A, D A, H R A और भी जितने भी सेल अपनी तरफ से कोई हार्ड ड्यूटी अलाउंस, प्लांट का कोई जैसे माइनिंग अलाउंस, तो वो सब आपको यहाँ पर मिलेंगे। आइए फॉर्म की फ़ीस के बारे में बात कर लेते हैं, कितनी कितनी है। फॉर्म की फ़ीस जो है वो अनरिजर्व, ईडब्ल्यूएस और ओबीसी वाले बच्चों से तीन सौ रुपये फीस ली जाएगी, जबकि बाकी जितनी भी है SC, ST, women candidate, physically handicapped, department candidate और एक्स सर्विसमैन अगर, तो उन सबसे सौ रुपये की फ़ीस ली जाएगी। ठीक है, और कोई नेट बैंकिंग वगैरह का अगर चार्ज है तो वो भी होगा। ठीक है, ये तो थी इतनी बड़ी मेन अपनी बातें। अब बात करते हैं सिलेक्शन की प्रोसेस क्या रहेगी। देखो सेल में एक चीज़ फिक्स है, या मैं आपको बताऊं कि ये जो पीएसयू जितने भी होते हैं, ठीक है, महारत्न कंपनी हो या मिनी रत्न कंपनी हो, इनमें स्किल टेस्ट तो कन्फर्म है, होता ही है। जैसे एनपीसीआईएल हो गया और जितने भी पावर प्लांट्स हैं इन सब में। ठीक है, सिलेक्शन प्रोसेस में दो चीज़ें हैं, एक सीबीटी, दूसरा स्किल टेस्ट। ठीक है, स्किल टेस्ट आपको केवल पास करना है और जैसे ही स्किल टेस्ट पास हो गया बस बात ख़त्म हो गई। इसके नंबर मेरिट में इंक्लूड नहीं होते, कभी भी मेरिट में नहीं जोड़े जाते। सीबीटी है तो मेरिट इसी की बनती है और इसका मैंने एक पूरा है ना पेपर ही डाला हुआ है। सेल के मैंने दो तीन पेपर अपलोड किए हुए हैं, तो मैं आपसे यही रिक्वेस्ट करूंगा एक बार कि आप वो सभी पेपर ज़रूर एक बार पढ़ लेवें। और सीबीटी सौ नंबर का होगा, सौ क्वेश्चन होंगे। ठीक है, सौ क्वेश्चन इसमें आएंगे, एमसीक्यूज टाइप होगा और सौ नंबर का ही पेपर होगा, जिसमें अस्सी बीस का रेशियो था एक बार पहले का मुझे याद है, अब तो इन्होंने पूरा डिटेल से नहीं दिया है। यानी अस्सी क्वेश्चन टेक्निकल के और बीस क्वेश्चन जो है वो नॉन टेक के आए थे। ठीक है, बस बाकी कोई और जानकारी आपको चाहिए तो एक बार ही आप पूरा pdf नोटिफिकेशन डाउनलोड कर लेना और उसके बाद फॉर्म अप्लाई करना। ठीक है, और इम्पोर्टेंट डेट्स के बारे में बात कर लेते हैं, यानी फॉर्म कब से स्टार्ट होगा और लास्ट डेट कब है।
छब्बीस ग्यारह से फॉर्म स्टार्ट होगा, यानी अभी स्टार्ट हुआ नहीं है, बहुत समय आपके पास है। और सत्रह दिसंबर 2022 इसके लिए लास्ट डेट रहेगी, ठीक है। तो अभी से आपको इसके बारे में सूचना मिल गई। अगर दो या तीन महीने में बाद में पेपर लेते हैं तो कम से कम आपके पास चार महीने हैं, अगर आप चाहें तो अच्छी तैयारी कर सकते हैं। देखो पर्सनली सुझाव यही दूंगा, चलो पहले तो ये कि वैकेंसी के बारे में बात इतनी थी कंप्लीट हो गई। आपका इस वैकेंसी से जुड़ा हुआ कोई क्वेश्चन हो तो आप कमेंट कर देना, कोशिश करूंगा बहुत सारे जब सवाल आ जाएंगे तो उनका एक अलग से वीडियो बना दूंगा। फिर भी मैंने मोटा मोटी सारी चीज़ें इसमें नोट करने का प्रयास किया है और सब चीज़ें डिटेल से हम समझ चुके हैं। अब बात ये आती है कि पर्सनली सुझाव यही है कि फॉर्म अप्लाई करें या ना करें, तो मैं कहूँगा हंड्रेड परसेंट अप्लाई करें, अच्छी तैयारी करें, क्योंकि ये पंद्रह सीट में से ग्यारह खुली सीटें तो ग्यारह ही बची, ये ग्यारह सीट देखकर बहुत सारे बच्चे पीछे हो जाएंगे, तो कंपटीशन आपका वैसे ही छोटा हो जाएगा। थोड़ी सी एक्स्ट्रा मेहनत कर लो, अच्छे से पास हो जाओगे और नौकरी मिल सकती है। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, अपने दोस्तों को शेयर ज़रूर कीजिएगा। चैनल से पहली बार जुड़े हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। बहुत धन्यवाद।